हेलो एब्रिवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे सीटेट के फिर से एक्जाम होंगे और एडिमिट कार्ड को भी वेबसाइट पास जारी कर दिया गया है पूरी जानकारी ऑफिसल वेबसाइट पे मैं आपको दिखा दूँगा जहां से सबसे पली बात ना पैनिक नहीं करना है आपको और टेंसन नहीं लेना कि आपका एक्जाम बरबाद हो चुका है और आपको फिर से पेपेर के लिए जो है सेंटर पे अपेर होना होगा तो सारे चीजों को हम लोग देखेंगे सबसे पले ऑफिसल वेबसाइट पे मैं हूँ और नीचे जैसे ही आप आओगे तो देखिए आज के डेट का ही आपको यहां पर पब्लिक नॉटिस दिखेगा तो चलिए पब्लिक नॉटिस जो आई है यहां पर इसे आपको डाउनलोड कर लेना है और यह पीडियाप आप उपेन करोगे तो देखिए आपके सामने क्या-क्या चीज़ें दिखाई देगी सबसे पहले देख लो आप 27-1-2003 यानि कि 27 जनवरी 2023 का जो है एक नया पब्लिक नॉटिस जारी कर दिया गया है अब इसमें क्या जारी किया गया है उसे देख लेते हैं हम लोग सेत दिसमबर 2022 एकजाम held on 11 जनवरी, 18 जनवरी, 24 जनवरी जिनका एकजाम हुआ था वो टेक्निकल इसू के वज़े से resedule किया गया यानि कि सिर्फ 11 जनवरी 18 जनवरी और 24 जनवरी को जो exam हुए थे उनका exam फिर से किया जाएगा और अब उनके जो admit card है CTAD के website पे available है और आपका जो exam date होगा वो भी आपके admit card में दिख साएगा तो याद रखिए आपका जो roll number application number था आप उसे फिल कर लिजे date of birth के साथ जो है password के साथ फिर से admit card डाउनलोड कर लिजे याद रखिएगा उन सारे दोस्तों तक ये वीडियो जरूर पहुँचा दे जिनका exam हो गया था फिर से उन्हें exam देना है otherwise उनका result नहीं आएगा pending में रह जाएगा thank you so much for watching this video please video को like और channel को subscribe करें